नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने study channel JP online education पर। दोस्तों, हम लोगों ने UPPCS RO ARO re exam 2024 के लिए हिंदी के प्रैक्टिस सेट की एक श्रृंखला प्रारंभ की थी, जिस कड़ी में हम लोगों ने चार प्रैक्टिस सेट पूरे करा दिए हैं। आप चाहें तो उसे प्लेलिस्ट पर आकर देख सकते हैं और ये आज का प्रैक्टिस सेट 5 है। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और चैनल को लाइक और शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न, आभ्यंतर का विलोम होता है बाह्य, अंदर का, मध्य या अभी अभी। तो आभ्यंतर का जो अर्थ होता है वो होता है आंतरिक या अंदर, और इसका विलोम होता है बाह्य। Option A is the right answer. प्रश्न संख्या दो, इनमें से प्रथम का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? प्रधान, गौण, अंतिम या प्रत्यक्ष। तो आप देखेंगे प्रथम का जो विलोम होता है वो होता है अंतिम, जबकि प्रधान का विलोम गौण होता है और प्रत्यक्ष का विलोम जो होता है अप्रत्यक्ष अथवा परोक्ष। ओके, प्रश्न संख्या तीन पे आते हैं। श्री गणेश शब्द का विलोम क्या होता है? इति, इति श्री, अथ या इत्यालम। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी। श्री गणेश शब्द का विलोम होता है इति श्री, जबकि अथ का विलोम इति होता है और इत्यालम का इससे कोई संबंध नहीं है। प्रश्न संख्या चार पे आते हैं। उद्घाटन का विलोम क्या है? प्रसारण, गुप्त, समापन या समर्पित। तो आप देखेंगे उद्घाटन का जो विलोम होता है उसे बोलते हैं समापन। Option C the right answer. प्रश्न संख्या पांच पे आते हैं। आधुनिक का विलोम क्या होता है? समीचीन, अर्वाचीन, प्राचीन या समसामयिक। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, प्राचीन। जबकि समा-, समीचीन का विलोम आप देखेंगे असमीचीन होता है और अर्वाचीन का विलोम जो है प्राचीन तथा समसामयिक का विलोम असमसामयिक होता है। ओके, प्रश्न संख्या छह पे आते हैं। अर्वाचीन का विलोम क्या होता है? समीचीन, प्राचीन, वर्तमान या नवयुग। तो अर्वाचीन का विलोम होता है प्राचीन। Option B the right answer. प्रश्न संख्या सात पे आते हैं। प्राचीन का विलोम क्या होता है? आधुनिक, अर्वाचीन, समीचीन या वर्तमान। तो प्राचीन का विलोम जो होता है वो होता है अर्वाचीन। Option B the right answer. प्रश्न संख्या आठ पे आते हैं। अधुनातन का विलोम क्या है? सनातन, पुरातन, अवनत या अद्यतन। तो आप देखेंगे अधुनातन का जो विलोम होता है उसे, अ, नूतन या पुरातन कहते हैं। ओके, और अवनत का विलोम उन्नत होता है, जबकि अद्यतन प्राचीनतम का विलोम है। ओके, प्रश्न संख्या नौ पे आते हैं। नूतन का विलोम क्या होता है? प्राचीन, पुरातन, अर्वाचीन या वर्तमान। नूतन का विलोम जो होता है वो होता है पुरातन। ऑप्शन बी सही होगा।
प्रश्न संख्या दस, नैसर्गिक का विलोम शब्द क्या होता है? अनुर्वर, आविर्भाव, प्राकृत या कृत्रिम। तो आप देखेंगे नैसर्गिक का जो विलोम होता है वो होता है कृत्रिम, जबकि अनुर्वर का विलोम उर्वर होता है, आविर्भाव का विलोम तिरोभाव अथवा अवसान होता है तथा प्राकृत का विलोम अप्राकृत होता है। ओके, आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या ग्यारह पर। निम्नलिखित वाक्यों में से एक शुद्ध वाक्य कौन सा है? कृपया एक गिलास पानी दीजिए। जो लोग बाहर जाना चाहते हैं वह जा सकते हैं। वह सातवें कक्षा में पढ़ता है और सरयू नदी का पाठ बहुत लंबा है। तो इसमें जो है शुद्ध वाक्य वो है कृपया एक गिलास पानी दीजिए, जबकि जो लोग बाहर जाना चाहते हैं वह नहीं होगा, यहाँ पर वे होगा, वे बाहर जा सकते हैं। और वह जो है सातवें नहीं सातवीं कक्षा में पढ़ता है और सरयू नदी का नहीं, सरयू खुद ही नदी का नाम है, तो सरयू का पाठ बहुत लंबा है, ये सही होगा। तो इस प्रकार इसका शुद्ध वाक्य जो है पहला है कृपया एक गिलास पानी का दीजिए। ओके, प्रश्न संख्या बारह पे आते हैं। शुद्ध चयन की दृष्टि से इनमें से एक शुद्ध वाक्य कौन सा है? रविन्द्रनाथ टैगोर की कुछ रचनाओं का नागरी भाषा में अनुवाद हुआ है। दूसरा, राजा हरिश्चंद्र के सदस्य कोई सत्यवादी नहीं हुआ है। तीसरा, पद्य के चौदह भाग को चरण कहते हैं। और चौथा, रामचंद्र शुक्ल ने अनेक ग्रंथों की रचना की है। तो इसमें सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, रामचंद्र ने शुक्ल ने अनेक ग्रंथों की रचना की है, ये शुद्ध है, बाकी सभी जो है त्रुटिपूर्ण है। क्योंकि रविन्द्रनाथ टैगोर की रचनाओं का जो नागरी है ये कोई भाषा नहीं है, नागरी जो है एक लिपि है। ओके, दूसरे में सदस्य के स्थान पर समान होना चाहिए और पद्म के चौथाई भाग को चरण कहते हैं, ये गलत है। ओके, पद्म के चौथे भाग को नहीं, पद्म के चौथाई भाग को चरण कहते हैं। तो इस प्रकार जो है ऑप्शन डी सही होगा, बाकी सभी में कुछ न कुछ त्रुटियां हैं। प्रश्न संख्या तेरह पे आते हैं। निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य चुनिए। चहार दीवारी के पार एक सुंदर इमारत है। दूसरा, उपरोक्त वाक्य का संज्ञान लें। तीसरा, शिक्षणेतर कर्मचारी आज शाम को एकत्र होंगे। और चौथा, यह कार्य अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो डी, यह कार्य अत्यंत महत्वपूर्ण है, सही है, बाकी सभी में कुछ न कुछ गलती है। जबकि आप देखेंगे ये चार दीवारी गलत लिखा हुआ है, दीवारी पर द पे जो है बड़ी की मात्रा होनी चाहिए और उपरोक्त नहीं होगा, उपर्युक्त वाक्य संज्ञान लें और यहाँ से छिड़ेतर नहीं होगा, सिछड़ेतर होगा, ठीक है। तो इस प्रकार जो है बाकी तीनों गलत हैं, अब ऑप्शन डी जो है सही होगा।
प्रश्न संख्या चौदह पे आते हैं, उसे मृत्युदंड की सजा मिली। प्रस्तुत वाक्य में अशुद्धि को स्पष्ट करें। तो आप देखेंगे इसमें जो है पहला संस्कृत के शब्दों का प्रयोग हुआ है, दूसरा विदेशी शब्द सजा का प्रयोग हुआ है, और तीसरा दंड और सजा समानार्थी शब्दों का प्रयोग हुआ है, और चौथा कोई अशुद्धि नहीं। तो आप देखेंगे इसमें दंड और सजा समानार्थी शब्द का प्रयोग हुआ है, तो इसमें जो है उसे मृत्युदंड मिला ये होना चाहिए था, या उसे मृत्युदंड की सजा हुई ये होना चाहिए था। तो इसमें दोनों जो है गलत है। ओके, प्रश्न संख्या पंद्रह पे आते हैं, निम्नलिखित में से एक वाक्य जो शुद्ध है वह कौन सा है? उसने जो है मुक्त कंठ से बड़ाई की, उसने मुक्त हस्त धन लुटाया, समस्त प्राणी मात्र का कल्याण करो और आपकी आयु चालीस वर्ष है। तो आप देखेंगे दूसरा वाला, उसने मुक्त हस्त धन लुटाया, ये सही है। पहले वाले में उसने मुक्त कंठ से से नहीं होगा यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर से जो है अशुद्ध है। समस्त प्राणी मात्र का कल्याण होना चाहिए, यहाँ पर दोनों का साथ में उपयोग गलत है। समस्त प्राणी का कल्याण करो या प्राणी मात्र का कल्याण करो, ये होना चाहिए। और यहाँ पर आयु और वर्ष दोनों दिया है, तो ये दोनों जो है साथ में उपयोग गलत है। तो इस प्रकार सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी। प्रश्न संख्या सोलह पे आते हैं, निम्नलिखित में से एक वाक्य जो शुद्ध है वह कौन सा है? उस जंगल में प्रातःकाल का दृश्य बहुत ही सुहावना होता था। दूसरा, बाघ और बकरी एक घाट पर पानी पीती हैं। दूसरा, उन्होंने इस बात पर आपत्ति प्रकट की। और चौथा, तमाम देश भर में यह बात फैल गई। तो जो वाक्य शुद्ध है वह है कौन? उस जंगल में प्रातःकाल का दृश्य जो है बहुत सुहावना होता था, ये सही है। बाघ और बकरी एक घाट पर पानी पीती है नहीं होगा, पीते हैं होगा वहां पर। उन्होंने इस बात पर आपत्ति प्रकट की, यहाँ पर यह गलत होगा। उन्होंने इस बात पर आपत्ति की होगा, यहाँ पर प्रकट गलत शब्द यहाँ पर यूज हुआ है। तमाम देश भर में यह बात फैल गई, तो यहाँ पर जो है देश भर में यह बात फैल गई, ये सही होगा। तमाम जो है गलत दिया हुआ है, तो इस प्रकार ऑप्शन ए सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या सत्रह पे आते हैं, निम्नलिखित में से एक वाक्य जो शुद्ध है वह कौन है? मैं अनेकों बार विदेश गया, इस हीरे का मूल्य नापा नहीं जा सकता, बिना टिकट यात्रा दंडनीय है। और चौथा, आप केवल इतना ही काम कर दीजिए। तो आप देखेंगे बिना टिकट यात्रा दंडनीय है, यही सही है, बाकी सभी गलत है। क्योंकि मैं अनेकों बार विदेश गया नहीं होगा, मैं अनेक बार विदेश गया, ठीक है, क्योंकि अनेक खुद एक जो है बहुवचन का शब्द है, अनेकों का प्रयोग गलत है। इस हीरे का मूल्य नापा नहीं यहाँ पर होता है, आंका जा सकता है, ठीक है। और आप केवल इतना ही काम कर दीजिए, तो केवल और इतना ही दोनों का प्रयोग साथ साथ है तो गलत होगा। तो इस प्रकार ऑप्शन सी जो है सही जवाब होगा।
प्रश्न संख्या अठारह पे आते हैं, निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य कौन सा है? गौतम ऋषि की पत्नी का नाम अहल्या था। दूसरा, इस कार्य में बहुत विलंब हो गया। तीसरा, रसगुल्ला बहुत स्वादिष्ट है। और चौथा, एक गुलाब की माला खरीद लाना। तो आप देखेंगे इसमें जो है ऑप्शन डी ही गलत है, क्योंकि एक गुलाब की माला खरीद लाना, एक गुलाब की कोई माला नहीं होती है, गुलाब की एक माला खरीद लाना ये होना चाहिए था। ओके, प्रश्न संख्या उन्नीस पे आते हैं, निम्नलिखित में से एक वाक्य अशुद्ध है, वह कौन सा है? इस बात का स्पष्टीकरण करना आवश्यक है, प्याज तीखा होता है, आप इतनी देर में क्यों आए? और चौथा, प्रत्येक श्रमिक को दो रुपये मिले। तो आप देखेंगे स्पष्टीकरण और करना दोनों का साथ साथ प्रयोग गलत है। यहाँ पर होगा इस बात का स्पष्टीकरण आवश्यक है, यही जो है शुद्ध होगा। तो यहाँ पर करना जो है इसमें अशुद्ध रूप दिया हुआ है, तो option A is the right answer. प्रश्न संख्या बीस में आते हैं, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? भारत कभी ब्रिटेन के अधीन था, निरपराधी व्यक्ति को दंड नहीं मिलना चाहिए, बादशाह ने मुक्त हस्तदान किया, और चौथा, उसे पैतृक संपत्ति में हिस्सा नहीं मिला। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, बादशाह ने मुक्त हस्त दान किया, क्योंकि जो है पहले में देखिए आप क्या लिखा हुआ है, भारत कभी ब्रिटेन के अधीन नहीं होता है, अधीन होता है। निरपराधी की जगह यहाँ पर जो है निरपराध होना चाहिए, और पैतृक जो गलत लिखा हुआ है, पैतृक में त के नीचे री होती है, तो इस प्रकार जो है ऑप्शन सी सही होगा, बाकी सभी जो है गलत दिया हुआ है। प्रश्न संख्या इक्कीस, जिसका उत्तर देकर खंडन किया गया हो, इस वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या है? प्रत्युक्त, विवृत्ति, प्रत्युत्तर या प्रत्युच्चर। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है ए, प्रत्युक्त जो है, जिसका उत्तर देकर खंडन किया गया उसके लिए एक वाक्यांश है। जबकि किसी की कही या लिखी हुई बात की अपनी बुद्धि से प्रसंगानुकूल अर्थ लगाने को जो है विवृत्ति बोलते हैं, और उत्तर मिलने पर दिया हुआ उत्तर को जो है प्रत्युत्तर बोलते हैं, और पुनः उच्चारण करना के लिए एक शब्द जो आता है प्रत्युच्चर। ओके, प्रश्न संख्या बाईस पे आते हैं, उत्तर देकर खंडन करना के लिए एक शब्द क्या है? प्रत्यागत, प्रतियुक्त, प्रश्नोत्तर या प्रतिकृत। तो अभी हमने पढ़ा उत्तर देकर खंडन करने के लिए एक शब्द होता है प्रतियुक्त, ऑप्शन जो है बी द राइट आंसर. प्रश्न संख्या तेईस पे आते हैं, अज का अर्थ नहीं है जिसका जन्म न हो, दशरथ के पिता, मोती, ब्रह्मा, विष्णु और शिव। तो आप देखेंगे अज का अर्थ क्या होता है? अज का अर्थ दशरथ के पिता को बोलते हैं, जिसका जन्म न हो बोलते हैं, ब्रह्मा, विष्णु, शिव को बोलते हैं, और अज का अर्थ नहीं पूछा है तो मोती जो है अज का अर्थ नहीं होता है। तो ऑप्शन जो है C is the right answer. Okay, प्रश्न संख्या चौबीस पे आते हैं, जो स्त्री सूर्य भी न देख सके उसके लिए एक शब्द क्या है? विदुषी, अलक्ष्या, असुरम पश्या या शास्त्रज्ञ। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, असुरम पश्या। उस स्त्री कहते हैं जो रनिवास में कड़े पर्दों में रहती है और जो है कभी सूर्य भी न देख सके, उसे क्या बोलते हैं? असूर्यम पश्या। जबकि विदुषी उसे कहते हैं जो कि किसी विषय को अच्छी तरह जानने वाली स्त्री को बोलते हैं, और शास्त्रज्ञ बोलते हैं जो स्त्री शास्त्र की ज्ञाता हो। ओके, प्रश्न संख्या पच्चीस पे आते हैं, इनमें से एक के लिए प्रयोज्य शब्द क्या है? असूर्य पश्या। वह स्थान जहाँ सूर्य दिखाई न दे, वह स्थान जहाँ सूर्य का प्रखर प्रकाश बड़ा कष्टकारी होता है, तीसरा जिसको सूर्य भी न दे सके, और चौथा रनिवास में कड़े पर्दे में रहने वाली स्त्री। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, रनिवास में कड़े पर्दे में रहने वाली स्त्री को बोलते हैं असूर्य पश्या। प्रश्न संख्या छब्बीस में आते हैं, अज्ञ का क्या अर्थ होता है? <clears throat> जो कुछ भी नहीं जानता हो, जो सब कुछ जानता हो, जो थोड़ा बहुत जानता हो, जो जानता भी हो और नहीं भी जानता हो। तो आप देखेंगे अज्ञ का अर्थ होता है जो कुछ भी नहीं जानता उसे अज्ञ बोलते हैं। ओके, जो सब कुछ जानता है उसे सर्वज्ञ कहते हैं, और जो बहुत थोड़ा जानता है उसे अल्पज्ञ कहते हैं। प्रश्न संख्या सत्ताईस, वह कवि जो तत्काल कविता करे उसके लिए एक शब्द क्या है? सुकवि, रससिद्ध कवि, महाकवि या आंसू कवि। तो वह कवि जो तत्काल कविता करते हैं उन्हें आंसू कवि कहते हैं। Option D is the right answer. प्रश्न संख्या अट्ठाईस पे आते हैं, जिसकी आशा न की गई हो के लिए एक उपयुक्त शब्द क्या है? आशातीत, अप्रत्याशित, आशान्वित या प्रत्याशा। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, अप्रत्याशित, जिसकी आशा न की गई हो के लिए होता है। ओके, जो आशा से बहुत अधिक, ये जो आशा से परा हो उसे आशातीत कहते हैं, और आशा से बंधा हुआ हो उसके लिए आशान्वित कहते हैं, और की गई आशा के लिए एक शब्द होता है प्रत्याशा। ओके, प्रश्न संख्या उनतीस में आते हैं, जिसकी आशा न की गई हो वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या है? ना उम्मीदी, आशातीति, अग्रसोची या अप्रत्याशित। तो सही जवाब होगा जिसकी आशा न की गई हो उसे बोलते हैं अप्रत्याशित। Option D the right answer. प्रश्न संख्या तीस में आते हैं, बिना पलक झपकाए के लिए एक शब्द क्या होता है? चकित, देखते रहना, विपलक या निर्निमेष। तो सही जवाब होगा बिना पलक झपकाए, जिसे एकटक भी बोलते हैं, उसे क्या बोलेंगे? ऑप्शन डी निर्निमेष। Option D is the right answer. आते हैं अगले प्रश्न पर, प्रश्न संख्या इकतीस, तद्भव और तत्सम शब्दों का कौन सा युग्म असंगत है? पहला है पत्र और पर्ण, चक्र और चक्का, छत्र और छत, चैत्र और चैत। तो हम देखेंगे इसमें पहला ही शब्द असंगत है, क्योंकि पत्र और पर्ण दोनों ही तत्सम शब्द हैं, जिसका तद्भव क्या होता है? पत्ता होता है। जबकि चक्र तत्सम शब्द है, उसका तद्भव चाक होता है।
और छत्र तत्सम शब्द है जिसका तद्भव छत होता है, और चैत्र तत्सम शब्द है जिसका तद्भव जो है चैत होता है। तो इस प्रकार जो है ऑप्शन जो है ए असंगत है, क्योंकि पत्र और पढ़ दोनों ही जो है आप देखेंगे तत्सम दिया हुआ है। प्रश्न संख्या बत्तीस पे आते हैं, आदर्शिका का तद्भव शब्द क्या होता है? अदरक, आदर्श, आँच या आरसी। तो आप देखेंगे आदर्शिका का तद्भव होता है आरसी, ओके, जबकि अदरक का तत्सम आदरक होता है तथा आँच का तत्सम आर्ची होता है। प्रश्न संख्या तैंतीस पे आते हैं, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? दूध, हाथ, आम या काष्ठ। तो आप देखेंगे इसमें जो ऑप्शन डी काष्ठ ये जो है तत्सम है जिसका तद्भव काठ होता है, जबकि दूध एक तद्भव शब्द है और दूध का तत्सम दुग्ध होता है, हाथ का तत्सम जो है हस्त होता है और आम का आम्र होता है। ओके, प्रश्न संख्या चौंतीस, निम्नलिखित में से तत्सम तद्भव का शुद्ध युग्म कौन सा है? नक्षत्र का नखत, पकवान का पकवान, गृद्ध का गीध या अवश्याय का ओस। तो आप देखेंगे इसमें जो है अवश्याय एक तत्सम शब्द है और उसका तद्भव ओस सही दिया हुआ है, जबकि सभी में बाकी सभी में त्रुटि है कुछ न कुछ। नक्षत्र ऐसे नहीं लिखा जाता है, छतरी वाला छह होगा, और पकवान नहीं होता है पकवान होता है, और गृध नहीं होता है ग्रीथ होता है। तो ये तीनों में शब्द की त्रुटि है तो ये वैसे ही गलत हो जाएंगे, बाकी जो है ऑप्शन डी सही होगा। प्रश्न संख्या पैंतीस पे आते हैं, बच्चा शब्द का तत्सम रूप क्या होता है? बच्च, बालक, वत्स या वाल। तो सही जवाब होगा बच्चा शब्द का तद्भव होता है वत्स। ओके, प्रश्न संख्या छत्तीस पे आते हैं, निम्नलिखित में तद्भव शब्द कौन सा है? अग्नि, पुष्प, सलाका या चौदह। तो आप देखेंगे इसमें चौदह ये तद्भव शब्द है, इसका तत्सम जो होता है चतुर्दशा होता है, जबकि अग्नि का तद्भव आग होता है, पुष्प का तद्भव फूल होता है और सलाका का तद्भव सलाई होता है। ओके, आगे बढ़ते हैं, घोड़ा का उपयुक्त तत्सम शब्द क्या होता है? अश्व, घोटक, तुरंग या बाजी। तो घोड़ा का तत्सम जो होता है वो होता है घोटक, जबकि अश्व, बाजी, तुरंग है ये सब जो है घोड़ा के पर्यायवाची शब्द हैं। प्रश्न संख्या अड़तीस पे आते हैं, गोधूम का तद्भव क्या होता है? गोत, गोद, गेहूं या गोह। तो गोधूम जो है गेहूं के लिए प्रयोग किया जाता है, गोधूम जो है गेहूं का तद्भव है। ओके, गोधूम जो है एक तत्सम शब्द है और उसका तद्भव जो होता है वो होता है गेहूं। प्रश्न संख्या उनतालीस पे आते हैं, निम्नलिखित में तत्सम शब्द कौन सा है? पंक्ति, पंख, पंद्रह या पंगत। तो इसमें सही जवाब होगा ऑप्शन जो है ए, पंक्ति। पंक्ति ये जो है एक तद्भव है और उसका तत्सम जो होता है पंक्ति होता है, जबकि पंख का तत्सम पक्ष होता है तथा पंद्रह का तत्सम पंचादशा होता है।
प्रश्न संख्या चालीस पे आते हैं। निम्नलिखित में तत्सम शब्द कौन सा है? जोगी, जोबन, जमाई या यौवन। तो आप देखेंगे यौवन जो है वो एक तत्सम शब्द है जिसका तद्भव जोबन होता है। ओके, जोगी और जमाई ये जो है तद्भव शब्द है। जो जोगी का क्या होगा तत्सम? योगी, और जमाई का जामृति होता है। ओके, प्रश्न संख्या इकतालीस पे आते हैं। निम्नलिखित में से वह वाक्य छांटिए जिसमें क्रिया विशेषण का प्रयोग किया गया है। पहला, यहाँ कैसे कैसे लोग एकत्र हुए हैं। दूसरा, वह काली घास गाय घास चर रही है। तीसरा, मुझसे खट्टा फल नहीं खाया था। और चौथा, तुम जी जान लगा पढ़ रहे हो। तो आप देखेंगे इसमें जो है तुम पढ़ रहे हो, इसके अलावा जी जान लगा हुआ है। जी जान क्या है? क्रिया की विशेषता बता रहा है। तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब होगा, बाकी सभी अशुद्ध हैं। प्रश्न संख्या बयालीस पे आते हैं। पांडु शब्द विशेषण की दृष्टि से क्या है? केवल विशेषण, केवल विशेष्य, विशेषण और विशेष्य दोनों या में से कोई नहीं। तो आप देखेंगे पांडु शब्द जो होता है वो विशेषण और विशेष्य दोनों है, क्योंकि पांडु पीला रंग हेतु तथा पांडु संज्ञा के रूप में भी किसी का नाम हो सकता है। प्रश्न संख्या तिरालीस, कोई आदमी आया है वाक्य में प्रयुक्त विशेषण कौन सा है? अनिश्चयवाचक, निश्चयवाचक, प्रश्नवाचक या संबंधवाचक। तो कोई आदमी आया है, इसमें निश्चित नहीं है कौन सा आदमी आया है, तो यहाँ पर होगा अनिश्चयवाचक। Option A is the right answer. प्रश्न संख्या चौवालीस पे आते हैं। सौ गुना लंबा में विशेषण का कौन सा भेद है? गणनावाचक, क्रमवाचक, आवृत्तिवाचक या संपूर्णतावाचक। तो आप देखेंगे सौ गुना लंबा जो है ये आवृत्तिवाचक है। Option C the right answer. और ये सभी जो है संख्यावाचक विशेषण के भेद हैं। संख्यावाचक विशेषण के भेद हम लोग पढ़ लेते हैं जरा थोड़ा सा। संख्यावाचक विशेषण के जो है पांच भेद होते हैं। पहला गणनावाचक, जिसमें एक, पाँच, बीस, पचास इत्यादि की बात होती है। दूसरा होता है क्रमवाचक, जिसमें पहला, पांचवा, दसवां, बीसवां, पचासवां इत्यादि की बात होती है। तीसरा होता है आवृत्तिवाचक, जिसमें तिगुना, चौगुना, दोगुना, दस गुना इसकी बात होती है। समुदायवाचक, जिसमें दोनों, तीनों, चारों, पांचों आदि का प्रयोग किया जाता है। और लास्ट में प्रत्येक बोधक, जिसमें प्रत्येक, हर एक, दो दो, सवा सवा इत्यादि का प्रयोग किया जाता है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी। ओके, प्रश्न संख्या पैंतालीस, प्रयागराज में दसवां व्यक्ति कोरोना से पीड़ित है, में दसवां शब्द क्या है? गणनावाचक, क्रमवाचक, आवृत्तिवाचक या समुदायवाचक। तो अभी हमने पढ़ा था कि जो है दसवां, पहला, पांचवां, बीसवां, ये सब क्या है? क्रमवाचक विशेषण है। तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब होगा।
प्रश्न संख्या छियालीस पे आते हैं। इनमें से खेलना शब्द से बना विशेषण कौन सा है? दयालु, कृपालु, खिलाड़ी या धार्मिक। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है खेलना खिलाड़ी, option C the right answer. प्रश्न संख्या सैंतालीस पे आते हैं। निम्नलिखित में से एक शब्द विशेषण नहीं है, अकूत, अचार, अकड़ या अचंड। तो आप देखेंगे अचार शब्द जो है ये विशेषण नहीं है, क्योंकि यह किसी भी व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थान की विशेषता नहीं बता सकता है, जबकि और सभी व्यक्ति जो है और सभी जो शब्द दिए गए हैं वो विशेषता बताते हैं। प्रश्न संख्या अड़तालीस पे आते हैं। प्रताप सिंह का घोड़ा काला है, इनमें काला शब्द विशेषण की दृष्टि से क्या है? सार्वनामिक, क्रमबोधक, विधेय विशेषण या विशेष विशेषण। तो प्रयुक्त वाक्य में काला शब्द विधेय विशेषण है, क्योंकि जो विशेषण विशेषण जो होते हैं विशेष के बाद जो प्रयुक्त होते हैं उसे विधेय विशेषण कहते हैं, और इसमें जो है काला शब्द घोड़ा के बाद आया है। ओके, तो इसमें क्या होगा? विधेय विशेषण, option C the right answer. प्रश्न संख्या उनचास पे आते हैं। एक वाक्य में विशेषण अशुद्ध है, वह कौन सा है? सुंदरी लड़की, सुंदर लड़की, सुंदर लड़का या सुंदर लड़के। तो आप देखेंगे सुंदरी लड़की यही गलत अशुद्ध है, क्योंकि इसी जगह क्या होगा? सुंदर लड़की, सुंदरी लड़की नहीं होता है। प्रश्न संख्या पचास पे आते हैं। जिसकी विशेषता बताई जाए उसे कहते हैं विशेषण, विशेष, सर्वनाम या विशेषक। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, विशेष। जिसकी विशेषता बताई जाती है उसे विशेष कहते हैं। विशेष जो है संज्ञा, सर्वनाम अथवा क्रिया भी हो सकती है। ओके, प्रश्न संख्या इक्यावन पे आते हैं। इनमें से अरण्य शब्द का पर्यायवाची कौन सा है? आभारी, कांतार, सस्य या कुलीन। तो आप देखेंगे अरण्य शब्द का पर्यायवाची क्या होता है? कांतार या जंगल। Okay, option B the right answer. प्रश्न संख्या बावन पे आते हैं। निम्नलिखित में देवता का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? किंकर, विबुध, विपुल या लोकेश। तो आप देखेंगे देवता का पर्यायवाची शब्द होता है उसे बोलते हैं विबुध, option B is the right answer. किंकर जो होता है वो दास का पर्यायवाची होता है, विपुल जो है अधिक का, तथा लोकेश ब्रह्मा का पर्यायवाची होता है। ओके, प्रश्न संख्या तिरपन पे आते हैं। निम्नलिखित में से खिड़की का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? वातायन, बारी, दरीचा या उपयुक्त सभी। तो आप देखेंगे खिड़की का पर्यायवाची शब्द जो है ये तीनों ही है, वातायन, बारी, दरीचा। ऑप्शन डी जो है सही होगा। प्रश्न संख्या चौवन पे आते हैं। व्योम का पर्यायवाची शब्द नहीं है, अंतरिक्ष, अंबर, पीयूष या नभ। तो आप देखेंगे अंतरिक्ष, अंबर और नभ ये सब जो है व्योम के पर्यायवाची है, जबकि जो है पीयूष ये जो है अमृत का पर्यायवाची है। ओके, प्रश्न संख्या पचपन पे आते हैं। चोर का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? खनक, उदक, धूसर या थलचर। तो आप देखेंगे खनक जो है वो चोर का पर्यायवाची है और चोर के अन्य पर्यायवाची में देखेंगे आप तस्कर, रजनीचर, कुंभिल, दस्यु होता है। जबकि उदक आप देखेंगे जल का पर्यायवाची है, धूसर जो है गधे का पर्यायवाची है और थलचर पृथ्वी का पर्यायवाची है। ओके, प्रश्न संख्या छप्पन पे आते हैं। बिजली का पर्यायवाची कौन सा है? सरवरी, तनया, रमणी या दामिनी। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, दामिनी। बिजली का पर्यायवाची जो होता है दामिनी होता है और बिजली के अन्य पर्याय में क्षण प्रभा, विद्युत, चपला, चंचला, सौदामिनी, दामिनी, तड़त आदि होते हैं। जबकि सरवरी जो है रात का होता है, तनया पुत्री का तथा रमणी नारी का पर्यायवाची शब्द है। प्रश्न संख्या सत्तावन पे आते हैं। चंद्रहास का पर्यायवाची शब्द कौन सा होता है? तीर, तलवार, भाला या धनुष बाण। तो आप देखेंगे चंद्रहास जो है वो तलवार का पर्यायवाची है और इसके अन्य पर्यायवाची शब्द हैं खड्ग, असी, करवाल, शमशीर, कृपाण इत्यादि। प्रश्न संख्या अट्ठावन पे आते हैं। इनमें से वसुधा का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? विपुला, सरवरी, धेनुका या पयस्वनी। तो आप देखेंगे वसुधा का पर्यायवाची शब्द होता है विपुला, ऑप्शन ए सही होगा। और इसके अन्य जो पर्यायवाची शब्द हैं वो हैं धरा, मही, मेदिनी, अवनी, क्षिति इत्यादि। जबकि हमने पढ़ा था सरवरी जो होता है रात्रि का और जो होता है पयस्वनी नदी का पर्यायवाची है। प्रश्न संख्या उनसठ पे आते हैं। हुतासन किसका पर्यायवाची है? निर्धन, अग्नि, अगणित, अखंड। तो हुतासन जो होता है वो अग्नि का पर्यायवाची है और इसके अन्य पर्यायवाची में कृषाणु, दहन, वायु सखा, धूमकेतु इत्यादि हैं। आज का अंतिम प्रश्न, निम्नलिखित विकल्पों में से चंचरीक शब्द का पर्यायवाची सुनिए। हवा, भ्रमर, मित्र या पुत्र। तो आप देखेंगे चंचरीक जो है वो भ्रमर का पर्यायवाची शब्द है और इसके अन्य पर्यायवाची में मिलिंद, द्विरेफ, अली, खटपद, मधुकर इत्यादि हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारे हिंदी के प्रैक्टिस पाँच के जो है साठ महत्वपूर्ण प्रश्न पूरे हुए और आशा है ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर अच्छी लग रही हो चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, हमारा हौसला बढ़ाए रखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं कल एक फिर नए वीडियो में।